लखनाउ से इस वक्त की बड़ी खबर यूबी में 14 आई-एस अफसरों के तबादले किये गए हैं लखनाउ से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं रणवीर प्रसाद आवास आयुक्त बनाए गए हैं आजय चोहान सच्चिव लोक निर्माण भवन बने हैं दस जिलों के जिला अधिकारी भी बदले गए हैं यूपी में 14 आई-एस अफसरों के तबादले किये गए हैं लखनाउ से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं रणवीर प्रसाद आवास आयुक्त बनाए गए हैं आजय चोहान सच्चिव लोक निर्माण भिभाग बने हैं दस जिलों के जिला अधिकारी भी बदले गए हैं लखनाउ से बड़ी खबर बता रहे हैं यूपी में 14 आई-एस अफसरों के तबादले किये गए हैं यहां रणवीर प्रसाद आवास आयुक्त बनाए गए हैं आजय चोहान सच्चिव लोक निर्माण भिभाग बने हैं दस जिलों के जिला अधिकारी भी बदले गए हैं गोंडा में पानी ने लोगों की मुसीवत बढ़ाई हैं गोंडा से बड़ी खबर बता रही हैं पहाडों से छोड़े गए पानी से लोगों की मुस्किले बढ़ी हैं करनल गंज तहसिल शेत्र में लगातार पानी बढ़ रहा है सैक्डो गाओं में मड़ा रहा बाड का खत्रा बाड कोली का प्रशासन ने तयारी पूरी कर ली हैं गोंडा में पानी ने लोगों की मुस्किले बढ़ाई हैं गोंडा से बड़ी खबर बता रहे हैं पहाडों से छोड़े गए पानी से लोगों की मुस्किले बढ़ी हैं करनल गंज तहसिल शेत्र में लगातार बढ़ रहा है पानी वहीं सैक्डो गाओं में बाड का खत्रा मड़ा रहा है बाड कोले का प्रशासन ने तयारी पूरी कर ली है वदायों से बड़ी खबर बता रहे हैं संदिक्द हालात में अग्यात युवक का शव मिला है काजी का पेट्रॉल पंप के पास सब मिलने से संसनी फैली हुई है सुचना पर पहुँचे पुलिस शव के सिनाक्थ में जुटी शव का पंचनामा भर कर पोस्मातम के लिए भेजा अलापूर थाना शेत्र की घटना बताई जा रही है बदायू से बड़ी खबर बता रहे हैं संदिक धालात में अग्यात युवक का शव मिला है काजी पेट्रॉल पंप के पास सब मिलने से संसनी फैली है सूचना पर पहुंची पुलिस शव की जाच में जुटी शव का पंचनामा भर कर पोस्मातम के लिए भेजा अलापूर थाना शेत्र की घटना बताई जा रही है अमेठी में पुलिस की कारशेली पर सवाल उठे हैं अमेठी से बड़ी खबर बता रहे हैं साइकिल चोर को गांजा तसकर दिखा कर किया खुलासा जामो पुलिस ने साइकिल चोर को गांजा तसकर दिखा कर भेजा जेल आमेठी में पुलिस की कारशेली पर सवाल उठे है साइकल चोर को गांजा तसकर दिखा कर किया खुलासा इस खबर पर जादा जानकारिक लिए हमारे समवाद दाता अरविंद हम से जुड़ेंगे अर्विंद साइकिल चोर को गांजा तसकर दिखा कर जेल भीजा गया है क्या कुछ पूरा मामला है जी आपको मैं बिरकुल वतादू मेयूरी की ये मामला मेठी जी लेके जामू ठाना से आता है जाप दो दिन पूर जामू पुलिस ने एक साइकिल चोर को आधा दर्जन से अधिक चोरी की साइकिल के साथ खरीदने वाले दुकानदार को किया था गिरबतार आज वही जामू पुलिस ने वही साइकिल चोर को गांजा तसकर दिखा कर भेजा है जेल ऐसे में जामो पुलिस की ये एक निंदनिये हरकत है जी मयूरी जी धन्यवाद अर्विन तमाम जनकारियों के लिए कानपूर से इस वक्त की बड़ी ख़बर चार दुकानों में आग लगने का हुआ खुलासा यूवक ने लाइटर से दुकान में लगाई थी आग यूवक के आग लगाते वीडियों सीसी टीवी कैमरे में हुआ कैड सीसी टीवी के आधार पर पुलिस ने आरोपी को पकड़ा आग से लाखों का सामान जल कर हुआ खाक बाबु पुर्वा शेतर के 40 दुकान का मामला चार दुकानों में आग लगने का हुआ कुलासा कानपूर से बड़ी ख़वर बता रही यूवक ने लाइटर से दुकान में आग लगाई थी यूवक के आग लगाते हुए वीडियों सीसी टीवी कैमरे में कैद हुआ था जिसके बाद सीसी टीवी के अधार पर पुलिस ने आरोपी को पकड़ा आग से लाखों का सामान जल कर हुआ था खाक बाबु पुर्वा शेत्र के चालीस दुकान का मामला लखनाओ से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं यूवक के संदिग परिस्थितियों में लगी गोली गर्दन पर लगी यूवक को गोली ट्रामा सेंटर में चल रहा यूवक का इलाज बाला गंज के नोवा हॉस्पिटल का मालिक बताया जा रहा है यूवक थाना ठाकुर गंज शेत्र का मामला बताया जा रहा है यूवक के संदिग परिस्थितियों में गोली लगी है लकनाओ से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं गर्दन पल लगी यूवक को गोली इस खबर पजादा जानकारिक लिए हमारे समवाद आता शादाव हम से जुड़ेंगे शादाव यूवक के संदिग परिस्थितियों में गोली लगी है क्या वज़ा है गोली लग ने की देगे मैं आपको बता दू कि कल देर रात का मामला है जब यूवक ने अपने लेशनसी पिस्टल से अपने को गोली माली अलगी जो प्लीस है पुलिस का साथ दोर पर कहिना है पुलिस ने बताया है कि ये नशे की हालत में था जितने अपने उपर उतने गोली चलाई उसको गंबीर आप पुलिस इसको ट्रामा सेंटर लाई जहां उसको एड्मिर आया है पिर अभी डाव्तों कहना है कि हालत गंबीर है और वहीं अगर पुलिस की बात की जाए तो पुलिस का साथ ब़ूर पर ये भी कहना है कि ये नशे की हालत में थे और इनकी पतनी मैके गई वी जी इसमें मनमुताओ चला तहां पसमें इस चलते इन्होंने जो है अपने पर गोली चलाई है हम आपको ये भी बता दे कि इसका ये जो यूवक है इसका एक हॉस्पिटल है नुवा हॉस्पिटल के नाम से इसका मालिक है मनी सियादो नाम है इसका जी धन्यवाश अदाब कानपूर से इस वक्त की बड़ी खबर हुक्काबार में पुलिस की बड़ी कारवाई पश्चिम जोन के डी सीपी विजय दुल के निर्देश पर हुई कारवाई थाना स्वरूप नगर शेतर में हुक्काबार पर कड़ी कारवाई की गई है एसीपी स्वरूप नगर ब्रिज नारायन सिंग के नेतुर्ट में छापा मारा गया है मौके से चार लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है कारवाई से इलाके में अफरा तफरी मची हुई है इस खबर पर जादा जानकारे के लिए हमारे समवादाता अनील हम से जुड़ेंगे अनील हुका बार में पुलिस की बड़ी कारवाई सामने आई है क्या है पूरा मामला सुबे के मुखिया ने हुका बार पुले के चिंता जटाई थी कि बहुत ज़्यादा खुल रहे हैं तब से कानपूर में कहीं पुलिस इंट फ्यूजों पे काफी सक्री हुई है और पर्श्चिंग जोन को जो बीस इपी विजय दूल है उनके देशन पे कल सुरूप नगर थाना चेतर में हुका बार पर बड़ी कारवाई की गई थी और देर रात ही आपड़ा तपरी का माहौल मचा रहा और बता दू कि टर्ण ओप कैफे है जिस पर लगबग बहुत सिकायते आ रही थी कि यहां पर उपकावार चलता है और नो युगा जो होते हैं यहां जाके ही सब चीज़े करते हैं कि उसके बाद एसेपी सुरूप नगर बिज मिरानक के अमेठी से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे है कच्ची दिवार गिरने से बुजूर्ग महिला की मौत हो गई है आनन फानन में ग्रामिडों ने महिला को अस्पताल में भरती कराया डॉक्टरों ने महिला को मृत गोशिक कर दिया है जामो थाना शेत्र के हर गाउं का मामला बताया जा रहा है कच्ची दिवार गिरने से बुजूर्ग महिला की मौत हो गई है मेटी से बड़ी खबर बता रहे है आनन फानन में ग्रामिडों ने महिला को अस्पताल में भरती कराया जिसके बाद डॉक्टरों ने महिला को मृत गोशित कर दिया है जामो थाना शेत्र के हर गाउं का मामला बताया जा रहा है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार आप देखने प्राइम टीवी में